साथ अफरिका की टीम पांच बार वल्लकव फाइनल तक पहुंचते पहुंचते रह गई 16 नवंबर के मैच में भी साथ अफरिका को अस्ट्रेलिया के खिलाफ हार मिली इसके बाद खिलाडियों की ऐसी तस्वीरे आई जिनें देखकर आपका भी दिल बढ़ जाएगा और आँखें नम हो जाएंगी आखिर क्या है साथ अफरिका की कहानी वर्ल कप के समी फाइनल में साथ अफरिका को अस्ट्रेलिया के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा उस्ट्रेलिया वर्ल कप में पांच बार की विजिता रही है सोला नवंबर को कुलकाता के इडिन गार्डिन स्टेडियम में और उस्ट्रेलिया की टीम में तीन विकेट से जीत हासल की इसी के साथ वॉल कप में साथ अफरिका का सफर खत्म हो गया आगे बात करेंगे इन तस्वीरों की और इन पर आने वाले प्रतिक्रियों की उससे पहले उन मौकों की बात करते हैं जब साथ अफरिका वर्ल कप जीते जीते रह गई ऐसा पहली बार नहीं है जब South Africa World Cup के समी-final तक पहुंच कर हार गई हो World Cup 1992 की समी-final में South Africa को England की टीम से हार मिली थी उस समय बारिश के नियमों के कारण इस टीम को नुक्सान पहुंचा और टीम-final में नहीं पहुंच पाई 1999 के वर्लकप में भी साउथ आफरीका की टीम समिफाइनल में पहुंची थी इस बार उन्होंने आस्ट्रेलिया के खेलते हुए मैच टाइक कर लिया लेकिन टॉर्नमेंट की शुरुआत में बहतर नेट रन रेट के कारण आस्ट्रेलिया को जीत मिली 2007 में एक बार फिर साउथ आफरीका को समिफाइनल में उस्ट्रेलिया का सामना करना पड़ा और इस बार भी उन्हें हार मिली 2015 के समिफाइनल में साउथ आफरीका के सामने थी रह गई इसके बाद सोशल मीडिया पर टीम के प्रशंचर खूब इमोशनल हुए मुफद्दल वोरा ने एक्सपर साउथ आफरिकी खिलाडियों की निराशा से भरी तस्वीरे पोस्ट की उन्होंने लिखा समी फाइनल में हमेशा साउथ आफरिका को ही हार का सामना करना पड़ता है सबीन ने लिखा नियूजिलैन के बाद सबसे बदकिस्मत टीम एक यूजर ने दुख जदाते हुए लिखा साउथ आफरिका की टीम के लिए उदास हो क्रिश्णा ने लिखा साउथ आफरिका ने अच्छा खेला फाइनल में भारत आपका बदला लेगी एमदबात के नरेंद्रमोदी स्टेडियम में भारत और आस्ट्रिलिया की बीच वर्ल्ड कप का फाइनल मैच होना है बारत दो बार वर्ल कप की विजेता रही है तो वहीं आस्ट्रिलिया को पांच बार चीत मिली है ऐसे में माना जा रहा है कि ये मैच रुमान्चक होने वाला है